अगर आप मशरूम से बनाना चाहते हैं कुछ स्पेशल तो बनाइए मशरूम लबाबदार। नमस्कार दोस्तों, Cook with Passion में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं मशरूम लबाबदार, जो बनता है बहुत ही टेस्टी। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे हमने मशरूम को काट लिया है धुलकर अच्छे से, और यह देखिए इसके पीसेस हमने थोड़े से बड़े ही लिए हैं। तो अब यहाँ पे एक चौथाई चम्मच गया है हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और साथ ही गया है अदरक लहसुन का पेस्ट लगभग आधा चम्मच, और यहाँ पर एक चम्मच हमने मिला दिया है दही, नमक आधा चम्मच। और अब बस इन सबको अच्छे से कर लीजिए मिक्स और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दीजिए। इससे मशरूम का स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो अब लेते हैं हम एक पैन और इस पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, लगभग आधा कप के बराबर। और यहाँ पे बड़े साइज़ में कटा हुआ हमने एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया था, वह काट लिया है, वह डाल देंगे। और लगभग दो टमाटर मीडियम साइज़ के, काजू गया है चौदह से पंद्रह। और अब इसी के साथ इसमें कुछ खड़े मसाले जाएंगे, जिसमें गया है छोटी इलायची दो, चार लौंग डाल दिया है और साथ ही लहसुन की कलियां चार छीलकर हमने अच्छे से डाल दिए हैं। यह है दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा और यह गया है कसूरी मेथी लगभग एक चम्मच। अब इन सबको हम अच्छे से पका लेते हैं जब तक कि टमाटर बिल्कुल बढ़िया सा गल ना जाए। तो यह देखिए टमाटर बिल्कुल बढ़िया सा गल गया है और पानी भी सूख गया है। तो अब हम इसे एक तरफ रख देंगे और इसे ठंडा होने के बाद एक अच्छा सा पेस्ट तैयार करेंगे। अब एक कढ़ाई में हम डालेंगे तेल और जब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो हमने डाला है हरा मिर्च। आप चाहें तो लाल मिर्च का भी प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही एक तेज पत्ता और एक मीडियम साइज़ का प्याज बिल्कुल ही छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया गया है, यह भी इसमें डाल दिया है। और जब यह बिल्कुल अच्छे से भुन गया है तो यहाँ पे हमने मिला दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट और इनका कच्चापन निकलने तक इन्हें हम भून लेंगे। फ्लेम को आप मीडियम टू लो पर ही रखिएगा। तो जब यह अच्छे से बिल्कुल भून चुके हैं तो अब जो हमने तैयार किया था मैरिनेट कर कर मशरूम को, वह इसमें हम डाल देंगे। और अब इसे एक बार अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और इसी के साथ इसमें गया है काली मिर्च लगभग आधा चम्मच।
और अब इसे हम ढककर पाँच से दस मिनट के लिए पकाएँगे। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू लो पर रखेंगे। तो पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि मसाले तेल भी छोड़ रहे हैं। तो अब यहाँ पे कुछ हम मसाले मिलाएँगे, जैसे गया है इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच। मैरिनेट करते समय भी हल्दी पाउडर में मिलाया था तो यहाँ पे थोड़ा सा कम लेंगे। आप इसी स्टेज पर कश्मीरी लाल मिर्च भी मिला सकते हैं। तो अब इन्हें अच्छे से कर लीजिए मिक्स और फिर से इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर पका लीजिए। फ्लेम को मीडियम टू लो पर ही रखिए। दो से तीन मिनट के बाद मसाले बिल्कुल अच्छे से भून जाएँगे और यह तेल भी छोड़ देंगे। तो अब यहाँ पे मिला लीजिए स्वाद अनुसार नमक। नमक मिलाते समय ध्यान रखिएगा कि आपने जब मशरूम को मैरिनेट किया है तो उस समय भी आधा चम्मच नमक मिलाया है। और यह हमने पेस्ट मिला दिया जो हमने तैयार किया था काजू का पेस्ट, और इसमें थोड़ा सा मिला दिया है पानी। तो अब इन्हें भी कर लीजिए अच्छे से मिक्स। और अब यहाँ पे आप अपने ज़रूरत के अनुसार पानी मिला लीजिए। वैसे कंसिस्टेंसी तो आप देख ही सकते हैं, तो बस इसी के हिसाब से आप पानी मिलाइएगा। सब्ज़ी को बहुत पतला नहीं रखना है। तो इसमें एक उबाल आने दीजिए। तो एक उबाल बिल्कुल अच्छा सा आ गया है और यह देखिए सब्ज़ी लगभग बनकर हो गई है आपकी तैयार। तो सब्ज़ी यह बनती है बहुत टेस्टी, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे रोटी और नान के साथ भी ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनता है। तो अब यहाँ पे हम मिला देंगे इसमें गरम मसाला। यहाँ पे गया है आधा चम्मच गरम मसाला और साथ ही आधा चम्मच के करीब इसमें जाएगा शहद। इसी के साथ हम इसमें मिलाएँगे खूब सारा धनिया पत्ती, बिल्कुल फ्रेश। तो लीजिए दोस्तों, सब्जी हो गई है तैयार। तो एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा इसका रिचनेस बढ़ाने के लिए इसमें हम मलाई मिलाएँगे। तो यहाँ पे हमने घर की ही मलाई का इस्तेमाल किया है। तो दो से तीन चम्मच आप इसमें मलाई मिला लीजिए, बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो मिलाएँ, नहीं चाहते हैं तो मत भी मिलाएँ, लेकिन इसको मिलाने से ना सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। तो एक बार इन सबको अच्छे से कर लीजिए मिक्स। और मिक्स करने के बाद आप इसे लगभग एक मिनट और पका लीजिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। ये दोस्तों, यह सब्ज़ी बनकर हो गई है बिल्कुल अच्छे से तैयार। तो आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, लंच में खाइए या डिनर में खाइए, पर यह बनती बहुत टेस्टी है। तो दोस्तों, आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं? अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक रखिए आप लोग अपना ख्याल। नमस्कार।